नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। KK Pathak ने धरना प्रदर्शन में शामिल शिक्षकों पर FIR का दिया आदेश। तीन लाख से अधिक संविदा कर्मी को सरकार देगी बड़ी राहत। Bihar में बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा मौका। cyber fraud से बचकर कई तरीकों से internet का सुरक्षित इस्तेमाल संभव। यशस्वी जायसवाल के दोहरे शतक की सचिन तेंदुलकर ने की तारीफ। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak ने धरना प्रदर्शन में शामिल होने वाले नियोजित शिक्षकों पर FIR का आदेश दिया है और इसके साथ ही इनकी नौकरी भी जा सकती है। सभी डीएम को यह आदेश दिया गया है। मालूम हो कि तेरह फरवरी को नियोजित शिक्षकों ने विधानसभा घेराव की चेतावनी दी थी। शिक्षक संघ की चेतावनी के बाद KK Pathak का एक्शन शुरू हो चुका है। दरअसल शिक्षकों ने कहा है कि सक्षमता परीक्षा में फेल होने के बाद नौकरी से हटाने का सरकार का फैसला सही नहीं है। इन्होंने इसे वापस लेने की मांग की है। शिक्षकों ने सक्षमता परीक्षा के माध्यम से ऐच्छिक स्थानांतरण की मांग की है। इसके साथ ही इनका कहना है कि जबरन ट्रांसफर करना या सेवा से हटाना संविधान के खिलाफ है। तीन लाख से अधिक संविदा कर्मी को सरकार देगी बड़ी राहत। Bihar में नई सरकार का गठन हो चुका है और इसके बाद संविदा कर्मियों को बड़ी राहत मिलने वाली है। राज्य सरकार संविदा पर बहाल नियोजित कर्मियों के मानदेय और उनके पारिश्रमिक को बढ़ाने की तैयारी में जुटी है। इसके लिए एक कमेटी का गठन किया गया है। विकास आयुक्त तो इस कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए हैं। सरकार के इस फैसले से संविदा पर बहाल नियोजित कर्मियों को बड़ी राहत की उम्मीद है। नई कमेटी जल्द ही मानदेय को बढ़ाने के लिए कदम उठाएगी। इसी कमेटी के अलग अलग विभागों के अपर मुख्य सचिव सदस्य होंगे। आपको बता दें कि ये नई कमेटी संविदा कर्मियों की मानदेय बढ़ाने और इसके साथ ही उनका पारिश्रमिक तय करेगी। बताया जाता है कि सभी विभागों का प्रस्ताव आने के बाद जल्द ही बैठक होगी और इस पर फैसला लिया जाएगा। Bihar में बड़े पैमाने पर जिला जज का ट्रांसफर, पचपन IAS अधिकारियों का भी हुआ promotion. Bihar में नई सरकार के गठन के बाद तबादले का दौर जारी है। सामान्य प्रशासन विभाग, गृह विभाग सहित अन्य विभागों में ट्रांसफर हुआ है। वहीं अब राज्य में जिला जज का बड़े पैमाने पर ट्रांसफर किया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग ने इसे लेकर अधिसूचना जारी की है। इसके अलावा पचपन IAS अधिकारियों का promotion किया गया है। सारण की जज सह एसीजेएम सुश्री अनुपमा को Bihar राज्य विधिक प्राधिकरण पटना के पद पर नियुक्त किया गया। विधि विभाग पटना को इसकी सेवा सौंपी गई है। इधर शेखपुरा के अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश परिवार न्यायालय विकास कुमार को जिला एवं सत्र न्यायाधीश कोटि में नियुक्त करते हुए प्रधान न्यायाधीश परिवार न्यायालय जमुई के पद पर ट्रांसफर किया गया। आपको बता दें कि भारतीय प्रशासनिक सेवा में प्रोन्नत पचपन अधिकारियों को अपर सचिव के स्तर पर प्रमोट कर दिया गया है।
Bihar में Inter परीक्षा के चौथे दिन कदाचार करते कई परीक्षार्थी निष्कासित। Bihar में Inter परीक्षा चल रही है। परीक्षा का आज पांचवा दिन है। पहली पाली में केमिस्ट्री की परीक्षा हुई, वहीं दूसरी पाली में इंग्लिश की परीक्षा निर्धारित है, जबकि साइंस के परीक्षार्थियों के लिए चौथे दिन अंग्रेजी की परीक्षा समाप्त हो गई। परीक्षा के चौथे दिन छह लाख पाँच हजार परीक्षार्थियों ने परीक्षा दी। वहीं कदाचार करते 26 परीक्षार्थी पकड़े गए। इन्हें परीक्षा से निष्कासित कर दिया गया है। दूसरे के बदले परीक्षा दे रहे सात परीक्षार्थियों पर भी कार्रवाई हुई। पांच जिलों में मुन्ना भाई पकड़े गए हैं। मालूम हो कि परीक्षा के तीनों दिन बड़े पैमाने पर परीक्षार्थी कदाचार करते पकड़े गए। वहीं कड़ी सुरक्षा के बीच परीक्षा का आयोजन हो रहा है। Darbhanga Airport पर Akasa Air और Indigo की उड़ान सेवा होगी शुरू। Darbhanga Airport पर अब स्पाइसजेट का एकाधिकार खत्म हो जाएगा। यहां Akasa Air और Indigo की उड़ान सेवा जल्द शुरू होगी। इन दोनों कंपनियों की सीधी उड़ान सेवा को अनुमति मिल गई है। दिल्ली, मुंबई और स्पाइसजेट रूट पर स्पाइसजेट का एकाधिकार खत्म होने वाला है। वहीं इसके बाद अब टिकट के दाम में भी कमी आएगी। आपको बता दें कि Darbhanga Airport को दोबारा शुरू करते हुए तीन साल का समय हो चुका है। इसके बाद करीब 18 लाख यात्री यहां से सफर करते हैं। वहीं मार्च के महीने में Darbhanga Airport नया शेड्यूल जारी कर सकती है। हालांकि एआई ने इसे लेकर आधिकारिक पुष्टि अभी तक नहीं की है, लेकिन इसे लेकर विभागीय प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। Bihar में बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा मौका। Bihar में बेरोजगार युवाओं के लिए सुनहरा मौका है। Bihar श्रम संसाधन विभाग की ओर से पूर्णिया जिला प्रशासन सात फरवरी को जॉब कैंप लगाएगा। ये जॉब कैंप आईटीआई कैंपस मरंगा में एक दिन के लिए लगेगा। यहाँ पटना और अन्य जगह से आई कंपनी बेरोजगार युवाओं को नौकरी देगी। ये निजी क्षेत्र की कंपनियां हैं। नियोजन कंपनी ही नियोजित आवेदकों के लिए जिम्मेदार होंगे। यहाँ अलग अलग जगहों से कंपनी आने वाली है। अभ्यर्थियों को सत्रह हजार दो सौ रुपए तक की सैलरी मिलेगी। एक सौ से अधिक अलग अलग पदों के लिए कंपनी सीधी बहाली लेने वाली है। Bihar Round Table में Adani Group सहित कई कंपनियों ने लिया हिस्सा। पटना में ऊर्जा निवेश 2024 का उद्घाटन हुआ। इसमें 70 कंपनियों के प्रतिनिधित्व ने हिस्सा लिया है। Adani Group सहित कई कंपनी ऊर्जा के क्षेत्र में Bihar में निवेश करेगी। ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि सीएम नीतीश कुमार और ऊर्जा मंत्री बिजेंद्र यादव के नेतृत्व में औद्योगिक उपभोक्ताओं के लिए समर्पित फीडर का निर्माण किया गया। इसके अलावा उपभोक्ताओं की प्राथमिकताओं का ख्याल रखते हुए नए कनेक्शन दिए जा रहे हैं। प्रधान सचिव ने जानकारी दी है कि साल 2023-24 में डिस्कॉम कंपनियों ने 215 करोड़ का मुनाफा कमाया है। ये एक रिकॉर्ड है। सरकार का लक्ष्य है कि अगले दो से तीन साल में सरकारी भवनों पर रूफटॉप सोलर पैनल लगाकर 1000 मेगावाट और बिजली उत्पादन की जाए। वहीं सरकार की कई योजनाओं को निवेशकों के लिए एक अच्छे अवसर के तौर पर देखा जा रहा है।
cyber fraud से बचकर कई तरीकों से internet का सुरक्षित इस्तेमाल संभव। आज 6 फरवरी को पूरा देश सुरक्षित internet दिवस के रूप में मना रहा है। बच्चे बड़ों से लेकर बूढ़ों तक काम को आसान बनाने के लिए या फिर अपना समय काटने के लिए internet का उपयोग करते हैं। लेकिन आज आर्थिक ठगी से लेकर लड़कियों के फोटो के साथ छेड़छाड़ होती है। इस बार एक साथ बेहतर internet के लिए थीम पर इस दिवस को मनाया जा रहा है। आपको बता दें कि महिला एनसीआरपी के पोर्टल पर तस्वीरों से जुड़े मामलों की शिकायत कर सकती है या फिर 1930 हेल्पलाइन नंबर की सहायता ले सकती है। वहीं अनजान लिंक पर क्लिक करने से बचना चाहिए। इसके साथ ही बच्चों के ऊपर निगरानी रखनी जरूरी है और इसके अलावा जल्द पैसे कमाने के लालच से दूर रहना भी जरूरी है। Bihar में अब कबूतर की तरह ड्रोन उड़कर पहुंचाएगा डाक। Bihar डाक विभाग आने वाले समय में ड्रोन की मदद से लोगों तक डाक पहुंचा सकता है। इसके जरिए लोगों तक दवा भी पहुंचाई जाएगी। पहली बार गुजरात के कच्छ में पायलट प्रोजेक्ट के तहत ड्रोन की मदद से डाक पहुंचाया गया। इस योजना के तहत आने वाले लागत का फिलहाल अध्ययन किया जा रहा है। इसके अलावा कर्मचारियों के बीच समन्वय का भी टेस्ट किया गया है। जल्द ही ये सेवा शुरू की जाएगी, लेकिन कब इसकी शुरुआत होगी इसको लेकर कोई जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। आपको बता दें कि इस ड्रोन ने आधे घंटे में 46 किलोमीटर की दूरी तय की है। बगहा में मिड डे मील खाने से कई बच्चे बीमार। Bihar के बगहा में मिड डे मील खाने से 100 से अधिक बच्चे बीमार हो गए हैं। इसमें कुछ बच्चों को रामनगर पीएचसी और कई बच्चों को बगहा अनुमंडलीय अस्पताल में भर्ती कराया गया। फूड पॉइजनिंग की बात सामने आ रही है। डीएम ने जीएमसीएच का निरीक्षण किया। बच्चों को डॉक्टर की निगरानी में रखा गया है। कहा जा रहा है कि बच्चे जल्द ही अपने घर चले जाएंगे। वहीं कुछ बच्चों को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। आपको बता दें कि जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दिए गए हैं, ये जांच की रिपोर्ट सौंपेंगे। बताया जाता है कि पेट में दर्द की शिकायत पर बच्चों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। Bihar में तीन स्तरों पर संग्रहित होंगे आपराधिक मामले। Bihar में अब आपराधिक मामले तीन स्तरों पर संग्रहित होंगे। सभी थानों, रेल और जिला मुख्यालयों में डेटा सेंटर के जरिए आंकड़ों को इकट्ठा किया जाएगा। आपको बता दें कि इसके लिए एक हजार से अधिक थानों से लेकर मुख्यालय तक डेटा सेंटर को तैयार किया जा रहा है। वहीं 2200 पुलिसकर्मियों को इसके लिए ट्रेनिंग भी दी जा रही है। इसमें 60 प्रतिशत महिलाएं हैं, जबकि 40 प्रतिशत पुरुष पुलिसकर्मी हैं। शेष तैनात पुलिसकर्मी को भी जल्द ही ट्रेनिंग दी जाएगी। आपको बता दें कि ट्रेंड पुलिसकर्मियों ने डेटा संग्रह का काम करना शुरू कर दिया है। सेंटर में हर काम के साथ ही आपराधिक आंकड़ों को कंप्यूटर के आधार पर रखा जाएगा। Airtel mobile operator founder Sunil Bharti के खिलाफ आपराधिक मामला निरस्त।
पटना हाईकोर्ट ने भारतीय एयरटेल मोबाइल ऑपरेटर के फाउंडर सुनील भारती के खिलाफ आपराधिक मामला निरस्त किया है। दरअसल एयरटेल कंपनी के एक कर्मी ने इन पर आरोप लगाया था कि दफ्तर में फर्जी तरीके से सिम और मोबाइल ग्राहक फॉर्म को बनाया जा रहा है। कर्मी का आरोप था कि शिकायत करने पर सीनियर अधिकारी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। इनका आरोप था कि कंपनी के फाउंडर के कारण ये सब कुछ हो रहा है। मित्तल की तरफ से अधिवक्ता ने कोर्ट को बताया कि सिम की गड़बड़ी की शिकायत कोई आम आदमी नहीं कर सकता, बल्कि टेलीकॉम अथॉरिटी ऑफ इंडिया के दायरे में ये आता है। भोजपुरी कलाकार रवि किशन ने सीएम नीतीश कुमार से की बड़ी मांग। भोजपुरी फिल्म के कलाकार सब भाजपा से सांसद रवि किशन ने सीएम नीतीश कुमार से फिल्म सिटी को बढ़ावा देने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ फिल्म सिटी को बढ़ावा दे रहे हैं, उसी तरह Bihar में भी भोजपुरी कलाकारों को बढ़ावा मिलना चाहिए। भोजपुरी सिनेमा को सब्सिडी मिलनी मिलना चाहिए। रवि किशन ने कहा है कि आज पूरा देश राममय है। मेरे संसदीय क्षेत्र में जितना काम हुआ है ये पूरे देश में दिख रहा है। वहीं इंडिया गठबंधन को लेकर उन्होंने कहा है कि जिंदगी झंड बा, अब कौन बात का घमंड बा। वहीं Bihar में फिल्म सिटी के निर्माण को लेकर रवि किशन ने सीएम नीतीश कुमार से मुलाकात की बात कही है। Samrat Chaudhary ने वित्त विभाग का पदभार किया ग्रहण। उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary ने वित्त विभाग का पदभार संभाल लिया है। इस दौरान विभाग के अधिकारियों ने गुलदस्ता देकर Samrat Chaudhary का स्वागत किया। उप मुख्यमंत्री ने कहा कि तारकिशोर प्रसाद और सुशील मोदी भी इस विभाग में काम कर चुके हैं, हम उनके कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दोनों का एक लक्ष्य है कि गरीबों का कल्याण हो और उनके लिए काम हो। इन योजनाओं को आगे बढ़ाया जाएगा। हम अपना काम ईमानदारी से करते हैं। वहीं जीतन राम मांझी को लेकर डिप्टी सीएम ने कहा है कि हिंदुस्तान आवाम मोर्चा मजबूती से हमारे साथ है। पूर्व मुख्यमंत्री जो कह रहे हैं उस पर विचार होगा। यशस्वी जायसवाल के दोहरे शतक की सचिन तेंदुलकर ने की तारीफ। यशस्वी जायसवाल ने इंडिया बनाम इंग्लैंड टेस्ट मैच के दौरान दोहरा शतक जड़ा। भारत को 106 रन से जीत मिली और इसके बाद स्टार बल्लेबाज ने सचिन तेंदुलकर से बातचीत का खुलासा किया। यशस्वी जायसवाल की बल्लेबाजी से सचिन तेंदुलकर इम्प्रेस हुए हैं। उन्होंने बल्लेबाज की तारीफ की और उन्होंने शुभकामना भी दी है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि वैसे ही कड़ी मेहनत करते रहें। यशस्वी जायसवाल को सचिन ने कहा है कि ये उनके लिए अहम समय है। इस दौरान निरंतरता जरूरी चीज है। आपको बता दें कि टेस्ट मैच में यशस्वी ने 290 गेंद पर 209 रन बनाए थे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रामेश्वर यादव, संजय कुमार झा, मुकेश कुमार, सुकुमार सिंह बादल, पवन सिंह, नरेश ठाकुर, मोहम्मद शकील हुसैन, विनय कुमार, मनोज कुमार, आशीष कुमार, राजकुमार मंडल, छोटू राजा, शदुल्लाह पालवी, रजनीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, विनय कुमार, बाबुल मरांडी, जगन्नाथ प्रसाद शाह।
इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, सक्षमता परीक्षा को लेकर धरना प्रदर्शन में शामिल होने वाले शिक्षकों पर FIR के आदेश पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।